जरी की पगड़ी बांधे सुंदर आँखों वाला, कितना प्यारा लागे बिहारी, कितना मेरा सुंदर, थारो खूब सजो सिंगार, मारा सावरिया सरकार। दोस्तों, यही काम लोग लड्डू गोपाल के साथ करते हैं, बिल्कुल चूम कर। बताइए ये क्या करना चाहिए? आज का वीडियो इसी दो विषय पे है, ज़रूर पूरा देखिएगा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेव। राधे राधे दोस्तों, ये वीडियो आज मैं बना रहा हूँ। बहुत दिनों से सोच रहा था कि आपके साथ में अपने थॉट्स, अपने विचार आपके साथ में साझा करूँ, क्योंकि मेरा यही कहना है आपसे कि हम आज अपने चैनल के माध्यम से आपसे जुड़ते हैं। ये चैनल मैंने शुरुआत की थी जिससे कि हम अपनी भक्ति का प्रचार कर सकें, होम डिवोशंस। इसका मतलब जिस तरह कि हम अपने घर में ही किस प्रकार से पूजा पाठ करें, सुख समृद्धि को अपने घर में इनवाइट करें और खुशियाँ मनाएं, भगवान की भक्ति करें। भक्ति का प्रचार करना कभी भी बुरा नहीं माना गया है। लेकिन दोस्तों, लड्डू गोपाल के साथ आप, मैंने कई बार देखा है कि किस तरह का व्यवहार हो रहा है, क्योंकि लोगों को फेमस होना है, लोगों को reels बनाने हैं, तो ऐसा ना करें। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा ज़रूर, ये मेरे बहुत ही मेरे दिल के विचार हैं। दोस्तों, श्री कृष्ण भगवान श्री नारायण के अवतार, वो परम प्रभु हैं, वो हमारे वो हमारे ठाकुर जी हैं। उनके साथ आप भक्ति करें, उनके साथ आपका मोह है, आप लाड लड़ाएं, उनकी सेवा करें, लेकिन उनके साथ खिलवाड़ ना करें। देखिए दोस्तों, मतलब reels बनाने के लिए instagram पे मेरा भी एक instagram हैंडल है, love for Shri Krishna Nivedan Home Devotions, दो हैंडल है मेरे। reels मैं काफ़ी देखता हूँ, लेकिन reels बनाने के चक्कर में, फेमस होने के चक्कर में, व्यूज़ के चक्कर में, या फिर आप कहें तो shorts बनाने के चक्कर में यूट्यूब में लोग क्या-क्या नहीं कर रहे हैं, और इसको देख कर के मुझे बहुत दुख होता है। लोग लड्डू गोपाल की मूर्ति को, बिल्कुल मैं आपको सपोज़ ये लड्डू गोपाल की करीब आठ सौ जैसे भी मूर्ति हो, लोग बिल्कुल अपने मुंह के करीब ला रहे हैं, चूम रहे हैं। क्या आपको लगता है कि लड्डू गोपाल जी सो स्वयं ठाकुर जी हैं, उनको आप अपने मुंह के करीब इस यहाँ तक ला सकते हैं? आपको पता होगा कि कोई भी वस्तु अगर हम मुंह के करीब लाते हैं वो या फिर चूमते हैं, वो झूठी हो जाती है। और भगवान की पूजा में झूठन बिल्कुल भी बिल्कुल भी अलाउड नहीं है दोस्तों। और आप तो मतलब भगवान की पूजा का सामान ही नहीं, लेकिन आप स्वयं भगवान श्री कृष्ण के विग्रह को आप लड्डू गोपाल को आप अपने पास ला रहे हैं। दोस्तों, मैं आपसे हाथ जोड़कर विनती करता हूँ कि ऐसा ना करें, आप इस तरह से लड्डू गोपाल जी का अपमान ना करें।
क्योंकि आप उनको लाभ लाड लड़ाते हैं, आप उनके साथ जो आपके भाव हैं वो दर्शा रहे हैं, आप उनसे कितना प्यार करते हैं, बिल्कुल कोई गलती नहीं, आप उनसे प्यार करें, लेकिन उनके साथ खेलें नहीं। अगर आप खेल भी रहे हो तो आपके भाव वो होने चाहिए कि आप सेवक हैं उनके। अगर आप उन्हें अपना भाई मानते हैं, अपना बच्चा मानते हैं, आप उनके लिए खिलौने ला रहे हैं, लेकिन जब उनको आप वो खिलौने निवेदन करें तो ज़रूर ये मानकर निवेदन कीजिएगा कि वो आपके प्रभु हैं। आप उन्हें शुद्ध वस्त्रों में शुद्ध आचार विचार का पालन करते हुए ही उन्हें भोग चढ़ाएं, उनकी पूजा करें और उनको उनके खिलौने आप अर्पित करें। अर्पित करना जिसे कहते हैं कि हे प्रभु, हम आप, हम अपने से तेरा ही तुझको अर्पण, जितना मैं कमा सका मैं आपके लिए, आपके, आपके मनोरथ के लिए, आपके एक श्रृंगार के लिए, आपके खेलने के लिए, आपकी क्रीड़ा के लिए ये आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ, आप इसे स्वीकार करें। ये भाव होने चाहिए। एक और बात दोस्तों, लोग, मैं देखता हूँ reels में लोग बिल्कुल जूते पहन के, चप्पल पहन के, प्रैम में बिठा करके लड्डू गोपाल जी को मॉल लेके जा रहे हैं, पार्क लेके जा रहे हैं और मंदिरों में लेके जा रहे हैं। मंदिर अगर आपके घर के बहुत पास हो, आप, आपने बिल्कुल शुद्ध वस्त्र पहने हुए हैं और आप अगर हो सके तो आप नंगे पाँव उस मंदिर में जा रहे हैं तो लड्डू गोपाल जी को भले ले जाएं, वरना ना लेके जाएं। वो आपके घर के प्रतिष्ठित विग्रह हैं दोस्तों, आप इस चीज़ का ध्यान रखें। खेलने की वस्तु नहीं है। मैंने कई बच्चों के वीडियोस देखे हैं instagram पे, बिल्कुल ला रहे हैं, डोल रहे हैं, बरसात में उनको नहला रहे हैं और बिल्कुल सर बिल्कुल ऐसे चूम रहे हैं। Please ना करें ऐसा, चूमना वर्जित है भगवान की मूर्तियों को। हम सिर्फ अपने माथा लगाते हैं, अपने हृदय से उनका हम जो है उनकी सेवा करते हैं। आप प्लीज़ उन्हें चूमना बंद कर दीजिए। एक सिनारियो मैं आपसे ज़रूर शेयर करूँगा कि जब आप किसी मूर्ति के, आप किसी शॉप में जा रहे हैं, आप पहली बार आपको आपके लड्डू गोपाल आपके दिखे, बिल्कुल रैप्ड हैं, बिल्कुल वो तब उस शॉप में वो एक पीतल की मूर्ति है या अष्टधातु की मूर्ति है, तो फिर भी ऐसा हो सकता है कि आपने जब उनको, जब आपने उनका न्यौछावर देके आपने उनको लिया, तब आपने उनको बिल्कुल गले लगा लिया, शायद प्लास्टिक कवर में एक बार चूम भी लिया प्राण प्रतिष्ठा होने के पहले, लेकिन उसके बाद कृपया जब आप अपने घर में उनकी प्रतिष्ठा करते हो, उनको प्लीज़ इस तरह से उनको ज़्यादा हिलाए डुलाए नहीं। भक्ति जो है, सेवा जो है, इस तरह से नहीं होती है दोस्तों। दोस्तों आज हम भी जो हमारे मेन जहाँ पे हमने जिस जगह पे श्री लड्डू गोपाल जी को स्थापित किया है, वहाँ से हम कभी-कभार अगर कोई उत्सव हो तो जहाँ पे हमने उत्सव का हमने आयोजन किया हुआ, वहाँ से हम उत्सव करने के लिए, भगवान के गुणगान के लिए, भजन कीर्तन के लिए उनको हम लाते हैं और विराजमान भी करते हैं कि आज आपका उत्सव है, आज आपकी जन्माष्टमी है या राधा अष्टमी है। क्योंकि घर में जो प्रतिष्ठित मूर्तियाँ होती हैं वो चल, अचल नहीं होती हैं, वो आप उनको लेकर के उनको आप मूव कर सकते हैं, आप इनको हिला सकते हैं। जब आप उनकी सेवा करते हो, जब आप उनका श्रृंगार करते हो, जब आप उनको वस्त्र धारण करवा रहे हो, वो आप हिला सकते हैं। लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि आप बिल्कुल अशुद्ध जगह पर पे, रास्तों में जहाँ कूड़ा करकट पड़ा हुआ होगा, वहाँ से आप बिल्कुल जूते पहन करके आप अपने लड्डू गोपाल को लेके जा रहे हैं। सफाई का जहाँ ध्यान नहीं है, कहीं भी आपने बिठा दिया, होटलों में बिठा दिया और उनको आपने एक टोकरी में बिठा दिया, वो टोकरी में ले जाने वाले सामान नहीं है, वो लड्डू गोपाल हैं, वो हमारे महाप्रभु हैं। आप एक आध बार अपने किसी भी मनोरथ के लिए अगर आप किसी मंदिर में ले जाना चाहें तो इस बात का विशेष ध्यान रखें कि वहाँ पर साफ़ सफाई है, आपने वहाँ बात की है, वहाँ पे लड्डू गोपाल को विराजमान करने के लिए जगह है। आपके अगर किसी जान पहचान के मंदिर में हो, बांके बिहारी में लोग लड्डू गोपाल को लेके आते हैं। कई बार ऐसे हादसे हुए हैं कि लड्डू गोपाल जी खो गए हैं, लड्डू गोपाल जी गिर गए हैं और नहीं मिले, कोई लेके चला गया, उनके हाथ पाँव टूट गए हैं और वो वहीं पे वो रह गए। लोग इसका ज़रूर मतलब शोक मनाते हैं कि हमारे लड्डू गोपाल नहीं मिल रहे, लेकिन क्या ये ज़रूरी था कि आप वो आप बांके बिहारी के मंदिर उनको लेके ही जाएं? बांके बिहारी जी भी आपके वही लड्डू गोपाल हैं, वही बाल स्वरूप में आठ साल की उम्र के एक छोटे से बच्चे की तरह बांके बिहारी जी हैं। आपके घर में भी वही हैं। आप यही हमेशा भाव रखें कि आप मेरे घर में भी विराजमान हैं, आप इस सुप्रसिद्ध मंदिर में भी विराजमान हैं, मैं आपके दर्शन के लिए आया हूँ। अगर आपको ऐसा लगता है कि हम अगर उनको अपने साथ नहीं लेके आएंगे तो उनकी सेवा कौन करेगा, तो बहुत सारे विधान हैं दोस्तों। आप एक गाय आप उनके सामने विराजित करें, गाँव गौ माता को आप प्रार्थना करें, या अगर राधा रानी उनके पास हैं तो आप राधा रानी को प्रार्थना करें कि हे राधा रानी, हम दो तीन दिनों के लिए बाहर जा रहे हैं, लड्डू गोपाल विराजमान हैं, आप उनकी सेवा करें। आप जहाँ भी जाएं वहाँ से आप मानसिक रूप से उनकी सेवा करें, उन्हें याद करें। हे कृष्ण गोविंद, मैं आज बिल्कुल आप जहाँ विराजित हैं वहाँ पे मैं नहीं हूँ, लेकिन मानसिक रूप में मैं आपकी सेवा कर रहा हूँ। मैं सुबह शाम आपकी सेवा कर रहा हूँ, आपके दर्शन आप, मैं आंखें बंद करते ही आपको देख सकता हूँ, या आप उनकी फ़ोटो देख सकते हैं, उनकी सेवा करें। सेवा और भक्ति वहाँ ज़रूर पहुँचेगी, यकीन माने दोस्तों, ज़रूर पहुँचेगी। लेकिन खिलवाड़ ना करें दोस्तों, चूमिए नहीं, जूते पहन के आप भगवान श्री लड्डू गोपाल को बाहर नहीं लेके जाएं। अगर आप लेकर जाते हैं क्योंकि रास्ता है तो रबड़ के चप्पल फिर भी पहन सकते हैं, क्योंकि लेकिन चमड़े का जूता बिल्कुल भी ना धारण करें। आप ऑफिस जा रहे हैं, चमड़े के जूते पहन रहे हैं, बेल्ट पहन रहे हैं, ये नॉर्मल सी बात है, लेकिन आप तभी भगवान को कैरी नहीं कर रहे हैं।
तो ये प्लीज़ इन बातों का ख्याल रखें दोस्तों। ये वीडियो मैं ज़्यादा बड़ा नहीं करना चाहता, लेकिन ना ही मैंने कोई भी क्लिप्स दिखाए हैं किसी के भी, क्योंकि मुझे किसी का भी पॉइंट आउट नहीं करना है। लेकिन आपने भी ऐसे वीडियोस देखे होंगे shorts में, instagram के reels में, लोग बिल्कुल laddu gopal को बिल्कुल मुँह के सामने लेके घूम रहे हैं, गाना गा रहे हैं, व्यूज़ के लिए क्या क्या करेंगे, क्यों कर रहे हैं ऐसा? Please मत कीजिए, ये भक्ति है। आप टेडी बियर को लेके खेलिए, गुड़िया को लेके खेलिए, कुछ भी कोई बात नहीं। आप मनोरथ सजाइए, आप जब आप किसी किसी भी जन्माष्टमी का उत्सव करा रहे हैं, आप गुड़ियों से सजा रहे हैं, तो वो जो गुड़िया होती है वो आपका एक मनोरथ है। शायद आप उनकी पूजा नहीं कर रहे हैं जब आप झांकी सजाते हैं, लेकिन जिन विग्रह की आप पूजा कर रहे हो उनका अपमान कृपया ना कीजिए। आप इस वीडियो को ज़रूर अपने बंधु बांधवों के साथ शेयर कीजिए दोस्तों, और प्लीज़ भगवान का आप सादर अपने पूर्ण भक्ति भाव से उन, उनका, उनकी आप सेवा करें। आपके वो भाई के रूप में हो, बेटे के रूप में हो, आपके स्वामी के रूप में हो, लेकिन फिर भी वो हैं प्रभु, वो जगत के पालनहार हैं, वो बिल्कुल खेलने की वस्तु नहीं है। इसी के साथ मैं ये वीडियो समाप्त करता हूँ दोस्तों। अगले वीडियो में आपसे ज़रूर मुलाकात होगी। प्लीज़ मेरे चैनल का साथ दीजिए और अगर आपके राय मुझसे अलग है तो मेरे साथ शेयर कीजिए, क्योंकि ये मेरी बहुत ही मैं मन से ये वीडियो बना रहा हूँ। आप ज़रूर इसको शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ और laddu gopal ki seva, लाड, उनका श्रृंगार खूब करें, खूब मन से करें, जिस भाव में आप उनका श्रृंगार करना चाहें करें, लेकिन खेले नहीं उनके साथ। उनके साथ आप बिल्कुल क्रीड़ा करने लेके जा रहे हैं और गंदगी में लेके जा रहे हैं, ट्रेन में लेके जा रहे हैं, कहीं भी बिठा दिया। और स्पेशली जैसे मैंने कहा, जूठन बिल्कुल नहीं। ओके दोस्तों, thank you. आपका बहुत बहुत धन्यवाद मेरी बातें सुनने के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। शुभमस्तु।